दोस्तों यह बंदा सबसे पहले एक पुरानी स्कूटी लेता है उसे खोल लेता है खोलने के बाद इस तरह से पाइप काट लेता है पाइप काटने के बाद इन पाइप को इस तरह से वेल्डिंग कर देता है वेल्डिंग करने के बाद यह बंदा इस तरह से चोटे चोटे प बाद यह बंदा इनको वायर को असेंबल करने लगता है इसके बाद इये वंदा इस तरह से एक ढाचा तैयार करता रहा गा लेता है यह लगभग बनकर तयार हो गया दोस्तों यह महेंत अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक कर दिए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजेगा दोस्तों ये देखिए दोस्तों ये सोलोर पेनल से चलने वाली इसकुटी तैयर हो गई है आप इस तरह की इसकुटी बनाना पसंद करोगे